हेलो फ्रेंब, वेल्कम बैक टू माई न्यू वीडियो तो जी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वीडियो जैसे कि आप देख सकते हैं ये चावल या चिनी वगारा के जो भी हमारे ये बैग आते हैं बने हुए देखिए इस तरहें थेलियां इनको लेडिज तो किचन म होगा कि ये क्या चीज है और जी आज इन से रिलेटिड है वीडियो इन से आज हम बहुत ही अच्छी चीज बनाएंगे तो उसके लिए लिया जी सबसे पहले कार्डबोर कार्डबोर को मैं ये निशानगार्ख है इस शेप में थोड़ा कट करेंगे उसके बाद आगे का प तो जी गत्ता हमने काट लिया है ऐसे एग शेप में और जी ये जो हो थेलियां है मेरे पास 8-9 चावल की ये इनogen रची ये जो भी आती है तो इनकी लंभी लंभी स्ट्रीप्स काट लेंगे जैसे एक थिली है आप देखी सकते हैं सामने उसकी हमने जैसे तीन हिस्सों में उसको लंबी लंबी स्टिप्स में डिवाइड कर लिया और एक है वो मेरे पास कलरफुल चावल के थिली है बाकी सारी है वाइट तो इन सब को जी मिला कर हम बनाएंगे कुछ अलग तो ठीक है देखिए इस तरह हैं मेरी लंबी-लंबी स्टिप्स सारी कट चुकी है जितने भी मेरे पास थीली यांती और अब फ्रेंस यहां हैं ध्यान देने वाली बात इस तरह हैं जी मैंने दोनों साइडों से फोल्ड किया है और एक इस तरह फोल्ड करकर एक रसी की टाइप हम ऐसे गोल-गोल बना लेंगे और इस तने देखिए सुई धागा मोटे वाला धागा लिया है मैंने और मोटे वाली रीली है वह बहुत कलरlier आती है जैसे लाल हर कलर में आती है और इस तरह देखिए मैंने कार्बोर्ड के उपर इस तरह एक राउंड में ऐसे पूरा करूंगी और कार्बोर्ड में से निकालते हुए रसी के उपर से हम ऐसे छुट छुटे बोक्से बराते जाएंगे तो देखिए जी इस तरह हैं फ्रेंस मैं पूरा राउंड पहले जो हमारी मोटी वाली यह थेली थी मैंने बताया था आपको कुछ प्लेन है और कुछ चावल की थेली यह मोटी कलरफुल है तो इस तरह मैंने उपर रखकर राउंड राउंड गुमा कर इस तरह मोटी रसी की तरह हम फोल्ड कर लेंगे इस स्ट्रिप्स को यह देखिए थोड़ी देर बाद फिर मैं इतर गत्ते में से निकालते हुए इस तरह थोड़ी थोड़ी देर बाद हम में से डबल धागा कर लिया है और इस तरह फ्रेंस यह गत्ते के उपर अटैच हो जाएगा इस तरह एक राउंड पुरा करेंगे फिर दो करेंगे तीन इस तरह जित इतना मोटा मतलब हमने जितनी रखनी है उतना हम अपने हिसाब से रखी हैं चाहर झा देखिखे हैं जितनक जड़ कर दो से रखी है एंसे और में अबदे करेंये हैं झाल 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 तो ये देखें जी तीन या चार लेयर हमने इस तरह बना ली है तो मैंने जो भी मैं बना रही हूँ बस मेरे को इतना ही चाहिए तो ये देखें जी अब मैं क्या करूँगी मेरे पास पड़ाया वाल पेपर तो जो इसके उपर रखकर मैंने इस तरह एक शेप सी में काट लिया है जिस शेप में हमारी ये और्गनाइजर हमारा ये बनने जा रहा है तो ये देखें इस तरह काट कर इसको चाहो तो सिंपली या फिर फैविकोल वगारा से अटैच कर लो तो ये देखें जी इतना अच्छा लग रहा है बनने के बाद और इस तरह हैं ये जो थेलियों के जो बैगों के हमने काटे हैं उनके उपर से जो पकड़ने वाली हैं तो वो मैंने उसी टाइप के हैं ऐसे लगा दिये तो सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे चोटे-चोटे बॉक्स में कोई रैट बना दी गरीन बना दी इस तरह हैं तो फ्रेंस देखिए हमारी फ्रूट बास्किट जी रोकोस्ट में बन गई है जो की धेलियां हमारी घर में आती है बिलकुल वेस्ट होती है तो ये देखिए कितन अच्छा लग रहा है आप इसमें जो मर्जी रख सकते हैं और फ्रेंस अगर आपको ये थोड़ी सी अच्छी लगिए वीडियो तो वीडियो को लाइक करना नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बबबब